भाइयों सभी को नमस्कार। तो आज मेरे पास यहाँ पर heater की कुछ रोड है। तो भाइयों आजकल रोड में ये प्रॉब्लम आ रही है, जैसे ही आप heater में लगाते हो तो रोड तुरंत ख़राब हो जाती है या कुछ देर चलने के बाद ख़राब हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है, तो इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आती है, ये सारी चीज़ें आज मैं आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखना, तभी आप समझ पाओगे। तो भाइयों चलिए बात कर लेते हैं कि रोड आखिर ख़राब क्यों होती है। तो देखिए मेरे पास यहाँ पर कुछ रोड रखी है और इनमें एक ओपन रोड है। ओपन का मतलब है इसके ऊपर आप एलिमेंट को देख सकते हो। और भाइयों चार मेरे पास यहाँ पर कांच की रोड है जो यहाँ पर नीचे है। देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको। तो ये रही कांच की रोड, आप देख सकते हो इसके अंदर एलिमेंट है। तो अब बात कर लेते हैं कि रोड आखिर ख़राब क्यों हो जाती है। तो भाइयों जब आप इसे खरीद कर लाते हो बाजार से, तो या तो आप साइकिल से लाओगे या बाइक से लाओगे। तो भाइयों जब आप इस रोड को लेकर आओगे तो इस रोड में बिल्कुल भी झटका नहीं लगना चाहिए। अगर इसमें झटका लगेगा तो इसका जो एलिमेंट है वो टूट सकता है और या फिर इसके कनेक्शन लूज हो सकते हैं। कनेक्शन से मतलब ये जो साइड में पेंच आप देख रहे हो, अगर ये लूज हो जाएंगे तो इसके अंदर एलिमेंट जो जुड़ा हुआ है वो भी लूज हो जाएगा। और लूज होने से क्या होगा, वहाँ पर स्पार्क पैदा हो जाएगा जहाँ पर लूज होगा ये। और भाइयों वो स्पार्क बढ़ता बढ़ता इतना बढ़ जाएगा कि वो तुम्हारे एलिमेंट को तोड़ सकता है या फिर तार को जला सकता है, ठीक है। तो भाइयों आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है, जब भी आप बाजार से रोड को लाओ तो आप ध्यान रखना कि ये हिलने ना पाए या फिर कम से कम हिले, जिससे कि इसके कनेक्शन लूज ना हो और ना ही टूटने पाए। ये देखिए एक ओपन रोड मैं यहाँ पर ले रहा हूँ और देखिए इसका एलिमेंट टूटा हुआ है। तो भाइयों इसका रीजन ये था, जब मैंने इसको कनेक्ट किया तो इस पर एक बूंद पानी की गिर गई यहाँ पर, ये देखिए। तो यहाँ पर पानी गिरने से ये यहाँ से कमज़ोर हो गया और ये तुरंत टूट गया। तो ये पूरी तरीके से लाल भी नहीं हो पाया था और ये टूट गया। तो आपको ध्यान रखना है कि पानी भी नहीं गिरना चाहिए heater पे, नहीं तो heater की जो ताकत है वो कमज़ोर हो जाएगी और heater टूट सकता है, ठीक है। और अब बात कर लेते हैं कांच की रोड की। तो इसके अंदर कनेक्शन कैसे होते हैं और ये क्यों टूट जाती है, तो चलिए मैं आपको अच्छी तरीके से बता देता हूँ। तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पर कांच की रोड है और एक रोड मैंने यहाँ पर रिपेयर की हुई थी। तो ये देखिए ये रही वो रोड और ये मैंने यहाँ पर रिपेयर करके एमसील से दोबारा चिपका रखी थी। ये देखिए काले वाला हिस्सा इसका एमसील है। तो भाइयों इसको मैं चलिए ओपन करके आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर कनेक्शन कैसे होते हैं। तो इस तरीके से हमें इसे खोल लेना है। और भाइयों ये जो इसका स्क्रू है तो इसमें यहाँ पर एलिमेंट जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो आप ये जो इसके पेंच देख रहे हो दो आगे, तो पहले पेंच को मैं इस तरीके से निकाल लेता हूँ। और ये जो दूसरा नट आप देख रहे हो, तो भाइयों ये बिल्कुल भी लूज नहीं होना चाहिए। अगर ये लूज होगा तो इसी के साथ में अंदर पेंच से हमारा एलिमेंट भी जुड़ा हुआ होता है, तो वो एलिमेंट भी लूज हो जाएगा क्योंकि ये लूज है। तो लूज होने से क्या होगा, स्पार्क हो जाएगा और स्पार्क होने से आपका एलिमेंट जल जाएगा, हंड्रेड परसेंट खराब हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस एलिमेंट को मैं आपको बाहर भी निकाल करके दिखा देता हूँ। तो इसे हमें तोड़ना पड़ेगा। तो चलिए भाइयों अब इस एलिमेंट को मैं आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ कि ये किस तरीके से जुड़ा हुआ होता है। आपको ध्यान से देखना है। तो इस प्रकार से हम इसे तोड़ करके बाहर निकाल लेंगे एलिमेंट को।
तो भाई ये देख सकते हैं ये मैंने बाहर निकाल लिया है। तो यहाँ पर देखिए ये इस स्क्रू के साथ में एलिमेंट हमारा जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, और इस स्क्रू को टाइट करता है ये बाहर वाला नट। तो अगर ये बाहर वाला नट ही लूज होगा तो इसी से जुड़ा हुआ एलिमेंट है, तो एलिमेंट भी आपका लूज कनेक्शन हो जाएगा। तो लूज कनेक्शन से सीधा सा मतलब है स्पार्क पैदा होगा और आपका heater हंड्रेड परसेंट खराब हो जाएगा, ठीक है। तो भाइयों ये विशेष तौर से आपको ध्यान रखना है, जब भी आप रोड के कनेक्शन करो तो आप देख लेना ये स्क्रू टाइट है या नहीं। अगर ये लूज है तो इसको अच्छी तरीके से टाइट करो, उसके बाद ही कनेक्शन करो। और भाइयों ये जिस कांच के जिस नली के अंदर ये एलिमेंट आता है तो ये कांच भी बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, ये देख सकते हैं। देखिए तो इसे आप बहुत सारे काम में भी ले सकते हो। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मैंने रूम हीटर बनाया था, ये देखिए बहुत ही मजबूत है और बिल्कुल सुरक्षित है, आप इसे कहीं से भी छुए कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही सेफ्टी का मैंने ध्यान रखा है। तो भाइयों इस heater की वीडियो को भी ज़रूर देखना, बहुत मेहनत लगी है यार इसे बनाने में, और यार इसी वीडियो पे सबसे कम व्यू आए हैं, तो यार इस वीडियो को भी ज़रूर देखना और शेयर करना और लाइक करना। बहुत ही मेहनत से तीन दिन में बना था ये heater. तो भाई इसमें मैंने दो रोड का यूज किया है, ये देखिए दोनों रोड जल रही है। तो आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब आप रोड लगाते हो ना तो उसके कनेक्शन पे सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देना है। ये देखिए इसके कनेक्शन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो ये देखिए इसके कनेक्शन करने के लिए मैंने यहाँ पर कॉपर के मोटे वायर का यूज़ किया है, क्योंकि मोटे वायर में ना स्पार्क बहुत कम होता है, अगर वो लूज भी रह गया तो स्पार्क इतना नहीं होगा। हालांकि आपको लूज नहीं रखना है, लेकिन कोशिश करना आप मोटे तार का यूज़ करो, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पर देखिए कनेक्शन किया है, बिल्कुल अच्छी तरीके से मैंने यहाँ पर इसको टाइट करके और मोटे तार का यूज किया है। तो इस प्रकार से आप भी कनेक्शन कर सकते हो, आपकी रोड खराब नहीं होगी। और भाइयों एक बात आपको विशेष तौर से ध्यान रखनी है, जब आपकी रोड गर्म हो जाए यानी बिल्कुल लाल हो रही हो, उस टाइम पे आपको रोड को हिलाना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि उस टाइम पे भाइयों जो उसके अंदर एलिमेंट होता है वो सबसे नाजुक होता है। तो भाइयों गर्म रोड को अगर आप हिलाओगे ना तो वो heater टूट सकता है या वहां से जल सकता है। तो भाइयों जब आपकी रोड गर्म रहे तो आपको heater को बिल्कुल नहीं हिलाना है, ठीक है। अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह रखना है heater को तो आप बंद करो, जब heater ठंडा हो जाए रोड उसकी तो तब आप उसे उठा के रख दो, क्योंकि ठंडा होने पे उसकी जो एलिमेंट है वो ठीक हो जाती है, लेकिन गर्म होने पे वो बहुत नाजुक होती है। तो भाइयों आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है, जब आपका heater चल रहा हो यानी रोड गर्म हो ना, उस टाइम को आपको heater को बिल्कुल भी नहीं हिलाना है, ना ही एक जगह से दूसरी जगह रखना है। अगर आपको रखना ही है तो आप उसे बंद करके दोबारा उठा लो, आराम से रख लो, फिर दोबारा चला लो, लेकिन जब गर्म हो तब नहीं उठाना है। तो ये कुछ बातें हैं, इनका अगर आप ध्यान रखोगे तो आपकी heater की जो रोड है वो ख़राब नहीं होगी। तो भाइयों कनेक्शन को हमेशा अच्छी तरीके से करना चाहिए ताकि लूज होने की शिकायत बिल्कुल ख़त्म हो जाए और आपकी रोड को कोई नुकसान ना हो। तो भाइयों ये कुछ सावधानी है जिन्हें करके आप आसानी से अपनी रोड को बचा सकते हो। I hope इस वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं। और भाइयों अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों में, ताकि ये नॉलेज दूसरों तक भी पहुंच पाए। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।